दोस्तों आज मैं आपको msword में msword की important setting बताने जा रहा हूँ इसमें क्या होगा आप अपनी file को password से product कर सकते हो तो आप password से किसे product करोगे इसके लिए सबसे फस्त आपको अपनी file type करना है यहाँ पर मैं msword खोला है मैंने msword open किया है तो मैं shortcut trick अपना हूँगा देखिए यह मेरी file type होगी ओके इसे आप file type करना पर आपको यह मैंने shortcut trick अपनाईए फिर करेंगा आप file value पर जाएगे save पर नहीं save us पर क्लिक करें कहाँ पर क्लिक करें save us पर क्लिक करोगे आप आपकी सामने एक download box को जाएगा save us का ठीक है वहाँ पर आप select करें आप file किस जगा save करना चाहरा हो हाट डिक्स में तो आपका mostly बॉस्ते लोग document में save करते हैं document में desktop पर तो मैंने document select किया okay then file name मुझे file name टाइप करना है file name टाइप करता हूंगा यह टाइप किया file name इसके बाद मुझे का जाना पड़ेगा देखिया टूल मेन्यू दिख रहा होगा आप टूल इस डायलोग बॉक्स पर आपको दिख रहा होगा टूल मेन्यू देखिया टूल क्लिक टूल एंड जन्रल ऑप्शन गो टू जन्रल ऑप्शन एक डायलोग बोक्स को जाए इसके आपको देना है पासवर्ड पासवर्ड आपको देना है पासवर्ड दी आपने फिर आप करो okay click on okay again password same password देना जो previous यह होई okay then okay यह आपकी फाइल यह आपकी करने वार सेव आपकी फाइल सेव हो चुकी आप चाहिए तो क्लोस करें इसको अब आपकी file देखे, file को अपने किस नाम सेब किया था? file को अपने अपने save किया था just open file, यह देखो, sonu नाम से type किया था अपने file को sonu भी click करेंगे, देखो यह आप से मांग रही password क्या मांग रही आप से password तीके, आप password क्रिए और यह आपकी file खुल जाएगे थैंक यू फो वाचिंग प्लीस सब्सक्राइब माच चैनल